हेलो दोस्तो वेलकम बैक टू माई चैनल क्या दोस्तो आपके चेहरे से भी नमी चली गई है आपके चेहरे पर जो मॉस्चुराइजर था नमी थी ओईल था वो खतम हो चुक है बढ़ती उमर के कारण या फिर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा काले दाग धब्बे हो गए हैं उन्हें आप हटाना चाहते हैं तो एजी सिंपल नुस्खा मैं आपको बताऊंगी जिसके जरिये आप अपने चेहरे के मॉस्चुराइजर को दोबारा ला सकते हो नमी को बनाये रख सकते हो जूदियों को बगा सकते हो और बुड़ापे से जवान आ सकते हो और इतना ही नहीं यह नुस्खा इतना बढ़िया है इतना कारगर है कि इसके यूस से आपके चेहरे पर कभी भी दाग धब्बे कि इसके यूस से आपके चेहरे पर आएकाले दा बायब हो जाएंगे तो चलिए जल्दी से मैं आपको बताते हूं कि आखिर आपको करना क्या है और मैंने यहां पर बनाना लिया है इसका यूज आपको आखिर किस तरह से करना है कि यह आपके चहरे के रंग को खोरा करें दाग धब्बो को बगाए और आपको हमेशा जवान खोफिरत बनाए रखे तो सबसे पहरे आपको लेना है बनाना यहां पर फ्रेंड्स आपके चाहरे के लिए आधा बनाना काफी रहेगा आपको आधा बनाना लेना है दिखी दोस्तों कितना बनाना आपको लेना है बागी के बचे हुए बनाने को आप खा सकते हैं और इस ब चोटे साइज के कद्दूकस को मैं इसे जल्दी से रप कर लूंगी चुका है इस तरह से आपको एक टन्से इसे स्मून्ध कर लेना होगा चलिये निकाल लेतें अब इसे एक बाउल में आपको clean bowl लेना है इस बनाना प्रेस्ट को आप इस बाउल में एड़ करतीजिएगा इसके बाद को इसमें एड़ करना है वन स्पून हनी हनी हमारे चहरे को बनाई रखता है नमी को बनाई रखता है आपके चहरे पर जूर्य नहीं आने देता है जिससे आप मेज़ा जवान और खुपसरद दिखाई देते हैं चहरे के काले दाग धपो को भी light करता है और धीरी दिने उन्हें ऐसे जड़ से गायब कर देता है कि जैसे कभी आपके चहरे पर थे ही ना हो चहरे के काले धपो को जड़ से खतम करने के लिए चहरे के open pot को clean करने के लिए वापर भरी गंदगी को हटाने के लिए इसमें एड़ कीजेगा lemon आपको इसमें आधा नीबू एड़ करना है अगर आपके चहरे पर lemon सूट नहीं करता है तो आप इसमें एक चमच के करीब lemon एड़ कर देजेए इसके अलावा आप इसमें rose water एड़ कर सकते हैं लेकिन अगर आप lemon यूज कर रहे हैं तो वो आपके चहरे के काले पन को तेजी से काटेगा आपके चहरे पर tanning भी आ गई है तो उसे भी तेजी से remove करतेगा तो आधा नीबू इस तरह से आप इसमें एड़ कर दीजिए अब आपको जल्दी से इस paste को mix कर लेना है एक तो गाड़ा और smooth paste हमारा यह बन कर तयार होगा आपको इसमें कुछ भी extra add नहीं करना है नहीं तो हमारे यह paste एकदम पतला बन जाएगा अब देखिए कितनी जल्दी हमारे यह paste बन कर तयार है अब आपको मात्र करना यह है कि आपको से अपने face के ऊपर apply करना है paste पर apply करने से पहले चहरे को normal water से wash कीजिए उसके बाद आप इस paste को अपने चहरे पर लगा कर करना चाहते हैं बढ़ती उमर से वापिस आना चाहते हैं चहरे के काले दाग दबगों को हटाना चाहते हैं तो एक बार इसका जरूर यूज़ करके देखिए एक बार में आपके चहरे की स्किन इदम से soft मूलाया हो जाएगी और अगर आप लगतान वीक तक आप इसका यू हो चुकी है तो गाइस अगर आप भी जवान और खूपसुत बने रहना चाहते हैं दार दबगों को जड़ से कतव करना चाहते तो एक बार इस दन उसके का चरूर यूज़ कीजिएगा तो यह था आज का मेरा वीडियो आज की वीडियो में इतना ही आई होप आपको मेरे अच्छा लगा हो वीडियो अच्छा लगा हो तो जल्दी से लाइक करतीजिए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए साथी बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन इसी तरह से मिलते रहें तो मिलते हैं ने अच्छा लगा हो जाए तो मिलते हैं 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 तो झाल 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 झाल